इंडिया का सबसे तेज़ YouTube पे उभरता हुआ चेहरा है Gaurav Chaudhary का, जिन्हें हम सभी Technical Guruji के नाम से भी जानते हैं। इन्होंने YouTube पर अपने ज्ञान की बदौलत ऐसी धूम मचाई है कि YouTube पे आने के एक साल के अंदर ही उनके चैनल पर 5 लाख सब्सक्राइबर्स हो गए और अभी 2 साल पूरे भी नहीं हुए हैं और इनके 20 लाख यानी 2 मिलियन सब्सक्राइबर्स होने ही वाले हैं। इनकी कहानी कुछ इस तरह है। गौरव का जन्म 7 मई 1991 में अजमेर, राजस्थान में हुआ। उनका मन बचपन से ही पढ़ाई की तरफ बहुत ज़्यादा था। गौरव पढ़ते तो ज़्यादा नहीं थे, पर जब भी पढ़ते थे वह पूरी लगन से पढ़ते थे और हमेशा अपनी क्लास में सबसे आगे रहते थे। जब वे 5 साल के थे तब उन्होंने पहली बार कंप्यूटर देखा, जिसने वाकई में उनका मन मोह लिया था। वो जब कभी भी कंप्यूटर पे काम करते थे उन्हें बड़ा मज़ा आता था। फिर कुछ दिनों बाद उन्होंने अपने पिता से जिद करके अपने घर के लिए भी एक कंप्यूटर खरीदवा लिया, जिसमें वो दिन भर कुछ नया सीखने की कोशिश किया करते थे। धीरे धीरे वो कंप्यूटर में वो सब करने लगे जो उनकी क्लास में कोई भी नहीं कर पाता था। फिर 10th class को भी सबसे ज़्यादा मार्क्स के साथ टॉप करने के बाद उन्होंने 11th में कंप्यूटर से पढ़ने का फैसला किया। फिर ज़िंदगी अच्छी चलने लगी और उनका काफ़ी ध्यान टेक्निकल और इलेक्ट्रिकल चीज़ों की तरफ भी बढ़ने लगा। और इसी बीच उनके बड़े भाई ने भी दुबई में अपना बिजनेस शुरू कर दिया था। उनकी ज़िंदगी में सब कुछ स्मूथ चल ही रहा था, पर तभी एक दुर्घटना हो गई। उनके पिता का कार एक्सीडेंट हो गया, जिसकी वजह से उनके पिता कोमा में चले गए। अब उनके घर की सारी जिम्मेदारियां गौरव के ही ऊपर आ गई, पर फिर भी उन्होंने अपना हौसला नहीं खोया और पढ़ाई करते रहे। बहुत अच्छे मार्क्स से 12th करने के बाद उन्होंने इंजीनियरिंग करने की सोची, पर अब वो इस दबाव में थे कि इंजीनियरिंग करें तो करें किस स्ट्रीम से। फिर उन्होंने अपना ध्यान इलेक्ट्रॉनिक्स की तरफ ही देते हुए राजस्थान टेक्निकल यूनिवर्सिटी से इलेक्ट्रॉनिक्स से अपना बीटेक करा। पर इसी बीच उनकी ज़िंदगी में एक और दुर्घटना हुई और उन्होंने अपने पिता को खो दिया। पर इसके बाद भी गौरव ने जल्द ही अपनी पढ़ाई की तरफ फिर से रुख कर लिया। उन्होंने उसी के दौरान कई सारे रिमोट कंट्रोल डिवाइसेस भी बनाई। ज़िंदगी में इतना बड़ा दुख झेलने के बावजूद हार ना मानने का जज्बा कुछ ही लोगों में होता है। इस संदर्भ में कवि ने क्या खूब लिखा है कि मुश्किलों से भागना आसान होता है, हर पहलू ज़िंदगी का इम्तिहान होता है। डरने वालों के हाथ अक्सर खाली होते हैं, पर लड़ने वालों के कदमों में जहान होता है। फिर जैसे ही उनकी डिग्री कंप्लीट हुई, उन्होंने नौकरी करने से बेहतर और पढ़ाई करने का फैसला किया और उसी के लिए अब वो फैमिली के साथ दुबई शिफ्ट हो गए, जहां उनके भाई का बिजनेस चल ही रहा था।
उन्होंने फिर एमई करने की सोची और बिट्स पिलानी दुबई कैंपस को उसी मोटिव से ज्वाइन भी कर लिया और उसमें भी अपना बेस्ट देते हुए वो टॉपर बन गए। फिर जैसा कि गौरव का मन नौकरी करने का नहीं था, इसीलिए उन्होंने अपनी एक कंपनी खोली जिसमें उन्होंने सिक्योरिटी सिस्टम पे काम करना शुरू कर दिया। पर वो काफ़ी टाइम से youtube देख रहे थे, जिसकी वजह से उनका भी काफ़ी मन था youtube पे कुछ शुरू करने का। फिर उन्होंने एक चैनल देखा शर्मा जी टेक्निकल नाम से, जिसने उन्हें बड़ा ही मोटिवेट किया। गौरव ने फिर शर्मा जी टेक्निकल के ओनर प्रबल शर्मा से मिलने का फैसला किया। गौरव उनसे मिले और प्रबल ने उन्हें youtube के बारे में समझाया। आखिरकार गौरव ने अपना चैनल स्टार्ट करने का फैसला कर दिया और उन्होंने 18 अक्टूबर 2015 को technical guruji की शुरुआत करी। उनके लिए ये आसान नहीं था क्योंकि उन्हें अपने फैमिली बिजनेस पर भी ध्यान देना था, पर उन्होंने ऐसा किया सिर्फ और सिर्फ अपने पैशन के लिए। चैनल के शुरुआती 10-12 दिनों में ही 1000 सब्सक्राइबर हो गए। एक वो दिन था और एक आज का दिन है। इन्होंने अपने बिजनेस करते हुए भी टाइम निकालकर हर रोज़ YouTube पर 1 से 2 वीडियो डाली। अब इनके अप्रॉक्स 18 लाख सब्सक्राइबर्स हैं और ये YouTube पर अपनी पूरी लगन से लगे हुए हैं। ये डेली 2 से 3 वीडियो डाल ही देते हैं और इनके लिए कहा भी जाता है कि इनके टेक रिव्यूज़ हमेशा अनबायस्ड होते हैं। दोस्तों, Technical Guruji इंडिया का फास्टेस्ट ग्रोइंग youtube चैनल बन गया है और गौरव का हौसला और हिम्मत किसी मिसाल से कम नहीं। इन्होंने अपनी ज़िंदगी में काफ़ी मुश्किलें झेली पर सपने कभी नहीं छोड़े। इसी के संदर्भ में कवि ने क्या खूब लिखा है कि रख हौसला वह मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समुंदर भी आएगा, थक कर ना बैठ मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करके आप हमारा मनोबल बढ़ा सकते हैं। और अगर आपने इस वीडियो को अभी तक अपने दोस्तों के साथ शेयर नहीं किया है तो इस वीडियो को ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं और ऐसी और बायोग्राफीज देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही वीडियोस हर हफ्ते लाता रहूँगा।